नमस्कार, kumar Astro Science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंह लगन के लिए, leo ascendants के लिए 15 मार्च से 13 अप्रैल 2023 तक के मंथली प्रिडिक्शन के विषय में। ये जो मंथली प्रिडिक्शन है यह लगन के आधार पर आधारित है, तो आप इसे अपनी लगन राशि के अनुसार ही देखें। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आपके रूलिंग प्लेनेट के विषय में। आपका जो रूलिंग प्लेनेट है सूर्य, वो आपको क्या रिजल्ट इस समय में देता है उसके विषय में बात करते हैं। सूर्य 15 मार्च से 13 अप्रैल 2023 तक एट्थ हाउस में गोचर करेंगे। मीन राशि में एट्थ हाउस में गोचर करेंगे। सूर्य आपके फर्स्ट हाउस के लॉर्ड होकर के एट्थ हाउस में गोचर जाएंगे, गोचर करेंगे और सूर्य के यहाँ पर पूरा भाद्रपद नक्षत्र, गुरु के नक्षत्र और गुरु की राशि में गोचर करेंगे। देखिए, सूर्य का जो गोचर अष्टम में है, ये आपको अगर किसी प्रकार से कोई डिजीज़ है उसके अंदर ये आपको रिलीफ दिलाने वाला रहेगा। आपकी डिजीज़ ठीक होने के कगार पर होगी। इसके साथ साथ एक छोटी सी दिक्कत ये यहाँ पर दिखाएगा कि इस समय में आपके जो कुटुंब के सदस्य हैं या अगर मैरिड हैं तो आपके स्पाउस के परिवार वाले में थोड़ी सी ईगोइस्टिक हो जाएंगे। उनसे किसी ना किसी प्रकार से कोई लाभ अगर प्राप्त करना चाहते हैं या कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड, चल अचल संपत्ति से रिलेटेड कोई कार्य पेंडिंग है तो उसके अंदर शासन या सरकार का सहारा लेकर के आप कार्यों को पूर्ण करा पाएंगे, या किसी अपने कुटुंब के बड़े सदस्य की माध्यम से उनके मेंटर बनाकर या उनसे सलाह लेकर के कार्य को पूर्ण करा पाएंगे। ये समय इस प्रकार से रहेगा। इसके साथ साथ अगर आप कोई रिसर्च इत्यादि करते हैं या कोई पीएचडी इत्यादि कर रहे हैं तो उसके अंदर अपने सीनियर की सहायता लेकर, अपने पिताजी की सपोर्ट लेकर के आप लाभ प्राप्त कर पाएंगे। समय लाभदायी रहेगा। इसके बाद में बात करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह 13 मार्च से 9 मई 2023 तक मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और मंगल ग्रह आपके लिए आपके फोर्थ और आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे। मंगल यहाँ पर मृगशिरा नक्षत्र, मंगल के ही नक्षत्र में गोचर करेंगे। ये जो समय रहेगा ये समय आपको एक अच्छे घर का सुख देने वाला रहेगा। घर से लाभ प्राप्त होगा। हो सकता है आपने कोई प्रॉपर्टी ले रखी हो, उन्हें आप रेंट पर लगाएं या उनकी सेल परचेज करके आप लाभ प्राप्त करें। कुल मिलाकर के प्रॉपर्टी से आपको धन लाभ होना या प्रॉपर्टी को और अधिक बढ़ा पाना, इन सब चीज़ों का सुख ही आपको देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ सिबलिंग्स का सुख भी आप इस समय में प्राप्त कर पाएंगे, उनसे सपोर्ट आप इस समय में ले सकते हैं। परंतु आपके जो मित्र वर्ग के लोग हैं वे इस समय में ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, वे आपके साथ पार्टी इत्यादि तो करेंगे, परंतु उनका जो डाइट होगा वो थोड़ा बढ़ा हुआ होगा आपकी डाइट के मुकाबले। अगर आप सौ रुपये खर्च करना चाहते हैं तो वहाँ पर कम से कम दो सौ या तीन सौ रुपये वे आपके खर्च करा ही देंगे। पार्टी इत्यादि में जाना लाभदायी रहेगा, आनंददायी समय रहेगा, परंतु अपनी हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखा जाए। खाने पीने की चीज़ में थोड़ा सा ध्यान रख के चलेंगे तो हेल्थ उत्तम बनी रहेगी। इसके साथ साथ ये समय आपको यात्राओं से लाभ दिलाने वाला रहेगा। आपको अचानक से कोई ट्रैवल करनी पड़ सकती है, कोई यात्रा करनी पड़ जाए। इस समय में की हुई यात्राओं का आपको सार्थक रिजल्ट प्राप्त होगा। यात्राएं लाभदायी रहेंगी, कुछ ना कुछ उनसे लाभ आप प्राप्त कर ही लेंगे, चाहे नॉलेज प्राप्त करें चाहे धन प्राप्त करें, कुछ ना कुछ ज्ञान या धन आप वहाँ पर से प्राप्त कर पाएंगे, लाभदायी रहेगा। इसके बाद बात करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह 16 मार्च से 30 मार्च 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके एट्थ एट्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। 25 फरवरी से 27 मार्च 2023 तक बुध ग्रह अस्त हो जाएंगे अप्रोक्सीमेटली 31 डेज के लिए। और बुध ग्रह आपके लिए आपके सेकंड और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके एट्थ हाउस में गए और बुध ग्रह यहाँ पर पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र गुरु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। गुरु की राशि गुरु का नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। ये जो समय रहेगा ये समय घर परिवार के साथ थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग बना के चलने के लिए बोलूँगा। आप वाणी का जो प्रयोग करते हैं, वाणी वैसे आपकी ठीक होती है, नॉर्मली सब चीज़ अच्छा होता है, परंतु इस समय अंतराल के अंदर वाणी से रिलेटेड चीज़ों को आप बहुत तोल मोल करके बोलें, शब्दों को बहुत अच्छे प्रकार से सोच समझ करके बोलें, तब जा कर के लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ इस समय में किसी के भी लड़ाई झगड़े में ना बोलें, कोशिश करें ना बोलें, चुप रहें, सुनते रहें। ये समय आपके बोलने के लिए उचित नहीं है। आप बोलेंगे कुछ, सामने वाले को समझ कुछ आएगा, झगड़ा दूसरे के साथ था आपके साथ ही लग जाएगा। इससे बचने का प्रयास करें। इसके साथ साथ इस समय में आप कुछ ना कुछ लाभ अपने कुटुंब के सदस्यों से रिलेटेड या अपने स्पाउस के परिवार वालों से रिलेटेड अवश्य प्राप्त कर पाएंगे। ये तो यहाँ पर अच्छा साइन दिखाई देता है। इसके साथ साथ इस समय अंतराल के अंदर अगर आपको किसी प्रकार से नाक कान गले से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, कोई इन्फेक्शन जैसी चीज़ यहाँ पर दिखाई देती है, तो उसे नज़रअंदाज ना करें, वो बढ़ सकता है, तो उसे तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे, लाभदायी रहेगा। इसके बाद में देवगुरु बृहस्पति की बात करते हैं। देवगुरु बृहस्पति 13 अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके एट्थ हाउस में अपनी स्वयं राशि में गोचर कर रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर रेवती नक्षत्र बुध के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति आपके लिए आपके फिफ्थ और एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर के एट्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय रहेगा ये समय स्टूडेंट को थोड़ा सा प्रेशराइज करने वाला रहेगा, उन्हें थोड़ा सा परिश्रम अधिक करना पड़ेगा। हेल्थ इस समय में थोड़ी सी वीक रह सकती है, इम्यूनिटी वीक रहेगी, कार्य करने का मन नहीं करेगा, ऐसी स्थिति यहाँ पर बनेगी। परंतु आपको अपने कार्य को लगातार निरंतर करते रहना है, उसे छोड़ना नहीं है। छोड़ने का मन कई बार बनेगा, अवसर आएंगे कि छोड़ दिया जाए, मन नहीं लगेगा, याद नहीं हो रहा है, ये सब चीज़ों को साइड करके आपको कार्य करना ही करना। जितना आप कर पाएँ अपनी पूरी कैपेसिटी के साथ करेंगे, लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा ये समय किसी न किसी प्रकार से आपको धन अवश्य प्रदान कराएगा। और अगर आप किसी प्रकार से पीएचडी इत्यादि या साइंस इत्यादि में हैं या साइंटिस्ट हैं, तो इस समय में वहाँ से कुछ ना कुछ नया ज्ञान या कुछ नई चीज़ का सर्जन इस समय में आपके द्वारा होना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके बाद में अब बात करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह 12 मार्च से 5 अप्रैल 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और शुक्र ग्रह आपके लिए आपके थर्ड और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। शुक्र ग्रह यहाँ पर अश्विनी नक्षत्र केतु के नक्षत्र में राहु के साथ गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय रहेगा ये समय और उसके ऊपर शनि की दृष्टि भी है। ये समय आपको यात्राओं से लाभ दिलाने वाला रहेगा। आप इस समय में सिबलिंग्स से कुछ लाभ प्राप्त कर पाएंगे, पड़ोसियों से कुछ अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं, एडवाइस हो, धन हो, लाभ प्राप्त होगा। इस समय में आपको नौकर चाकर का सुख प्राप्त होता, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जो चीज़ें प्राप्त होती हैं उनका सुख प्राप्त होना। इसके साथ साथ इस समय अंतराल के अंतर पर आप अगर अपने किसी कार्य व्यवसाय के अंदर ऑनलाइन चीज़ों का प्रयोग करते हैं, ऑनलाइन गैजेट का प्रयोग करते हैं, सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं, तो उनसे अधिक लाभ आप प्राप्त कर पाएंगे। उनके लिए हो सकता है आप अपने व्यापार व्यवसाय के लिए कुछ धन इन चीज़ों के लिए खर्च करें, जैसे कि लैपटॉप, मोबाइल, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर इत्यादि के ऊपर कुछ धन खर्च करें, तो ये आने वाले समय में आपको यही जो धन आप खर्च करेंगे आपको अच्छा रिजल्ट देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ ये जो समय रहने वाला है, ये समय आपको आपके सिबलिंग्स के साथ एक आनंददायी समय व्यतीत कराने वाला रहेगा। हो सकता है उनके साथ आपको टूर ट्रैवल कर पाएँ, उनके साथ टूर ट्रैवल करने का सुख प्राप्त कराने वाला रहेगा। इसके साथ साथ आप अपने स्टाफ के साथ, जो आप जहाँ पर भी आप काम करते हैं या आपकी खुद की कंपनी है, अपने स्टाफ के साथ कोई एंजॉयमेंट का समय आप व्यतीत करेंगे, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इसके बाद 6 अप्रैल से फर्स्ट मई 2023 तक शुक्र ग्रह वृषभ राशि में आ जाएंगे। जो मैं बता रहा था वो चीज़ यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही शुक्र ग्रह वृषभ राशि में आएंगे आप देखेंगे कि जो भी आपने चीज़ें पिछले समय में इन्वेस्ट किया था, चीज़ों पर इन्वेस्ट किया था, जैसे मैंने बताया था इलेक्ट्रॉनिक गैजेट इत्यादि के ऊपर, उन सब चीज़ों का इनकम या उनसे इनकम मिलनी शुरू हो जाए, नेम फेम बढ़ना शुरू हो जाए, उनके माध्यम से आपका कार्य व्यवसाय गति करनी शुरू कर दे, सब चीज़ों का लाभ यहाँ से आपको प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ इस समय में ये जो समय रहेगा, ये समय आपके कार्य व्यवसाय में उन्नति कराने वाला रहेगा। आप अपने कार्य व्यवसाय में एक्सपेंशन कर पाएंगे। और अगर आपके पास जॉब नहीं है तो पिछले समय में आपको जॉब के लिए इंटरव्यू वगैरह देने के लिए रहेगा पाँच अप्रैल तक, और छः अप्रैल से एक मई के बीच में आपको अच्छी जॉब मिलना, अच्छा आपको एटमॉस्फेयर मिलना, आनंददायी वातावरण होना, सभी प्रकार के सुख वहाँ से आप प्राप्त कर पाएंगे। जॉब इंटरव्यू इत्यादि के लिए आप प्रयास करें, आपको इस समय में जॉब अवश्य प्राप्त हो जाएगी। इसके बाद बात करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि ग्रह 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके सेवन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और शनि ग्रह आपके लिए आपके सिक्स और सेवन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के सेवन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और शनि ग्रह यहाँ पर शतभिषा नक्षत्र राहु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय रहेगा, ये समय आपको आपके स्पाउस के साथ यात्राएं कराने वाला रहेगा। अचानक से कोई टूर ट्रैवल कर ले, होटल मॉल रेस्टोरेंट इत्यादि में जाने का अवसर प्राप्त हो, किसी हिल स्टेशन इत्यादि पर जाने की भी संभावना यहाँ पर बनती है। जाने से लाभ होगा, नेम फेम बढ़ेगा, पब्लिकली आप लोगों से मिल पाएंगे, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह, हाँ, यहाँ पर एक चीज़ पता चलती है कि आपके पार्टनर या बिजनेस पार्टनर, आपका पार्टनर मतलब लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर, जो आपके बिजनेस पार्टनर इस समय में उनकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब हो सकती है। छोटे मोटा उन्हें सिर में दर्द होना, जुकाम होना या इस तरह का फ्लू वगैरह होना, ये सब चीज़ें यहाँ पर देखी जा सकती हैं। तो उसके लिए आप थोड़ा सा उनका ध्यान रख के चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और राहु ग्रह यहाँ पर अश्विनी नक्षत्र केतु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। राहु का नाइन्थ हाउस में जाना ये आपको एब्रोड से रिलेटेड चीज़ों के अंदर कुछ ना कुछ नया दिलवाएगा या अधिक दूरी पर रहने वाले लोगों से आपको जोड़ेगा। इसके साथ साथ जब राहु यहाँ पर आए हैं तो ये अचानक से आपको यात्राएं देगा।
अचानक से आपको ये किसी बड़े अधिकारी से मिलवा सकता है। अगर आप किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में हैं या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से रिलेटेड कोई कार्य करते हैं तो उनसे आपकी अचानक से कोई मुलाकात हो जाए, उनके साथ आनंददायी समय आप व्यतीत कर पाएँ, ऐसा समय रहेगा, लाभदायी समय रहेगा। इसके बाद केतु के बात करते हैं। केतु के बारह अप्रैल 2022 से तीस अक्टूबर 2023 तक केतु के तुला राशि में आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे हैं। केतु ग्रह यहाँ पर स्वाति नक्षत्र राहु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय रहेगा, ये समय आपको अगर मार्केटिंग इत्यादि का कार्य करते हैं तो मार्केट से नए क्लाइंट, नए कस्टमर आप जनरेट कर पाएंगे। सिबलिंग्स का रिलेशन अच्छे रहेंगे। नौकर चाकर का सुख इस समय में आपको भरपूर मात्रा में प्राप्त होता हुआ दिखाई देता है। और इसके साथ साथ इस समय में अच्छी अच्छी सवारियों का सुख मिलना, कुछ राइटिंग इत्यादि का कार्य करते हैं तो इस समय में कुछ अच्छे लेख, परंतु कुछ धार्मिक लेख लिख पाएंगे जिनके माध्यम से आपको लाभ प्राप्त होगा। अब बात करेंगे मून के ट्रांजिट के विषय में, तो 15-16 मार्च का समय, ये समय आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। इस समय में ये समय स्टूडेंट के लिए भी अति उत्तम रहने वाला है और जो संतान को कंसीव कराना चाहते हैं उनके लिए भी समय उत्तम रहने वाला है, संतान को कंसीव करा पाएंगे, लाभदायी समय रहेगा। इसके बाद 17-18 मार्च का समय, तो 17-18 मार्च का समय देखिए थोड़ा सा आपका धन खर्ची कराने वाला होगा। इस समय में आपका कुछ धन आपके स्वयं की हेल्थ के लिए या आपके किसी परिवार के सदस्य की हेल्थ के लिए मेडिकल मेडिसिन पर खर्च हो सकता है। शत्रु इस समय में कुछ अपनी एक्टिविटी कर सकते हैं, परंतु शत्रु आपको हानि नहीं पहुंचा पाएंगे, ये भी आप मानकर चलें, परंतु उनसे सतर्क रहने का प्रयास किया जाए। इसके बाद 19-20 मार्च का समय, 19-20 मार्च का जो समय रहेगा, ये समय आपको जैसे मैंने बताया था अभी अपने पार्टनर के साथ आप कोई tour, travel, hotel, mall, restaurant, hill station इत्यादि पर जाने की व्यवस्था इस समय में होती हुई दिखाई देती है। इसके बाद उनसे लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद 21-22 मार्च का समय, ये जो समय रहेगा, इस समय देखिए आपको धन तो प्राप्त हो सकता है यहाँ से, परंतु धन थोड़ा कष्ट देने के बाद प्राप्त होगा। थोड़ा सा ये समय आपको परेशानी देने वाला, हेल्थ में इम्यूनिटी वीक करने वाला रहेगा। कुछ धन आपके किसी परिवार के सदस्य के लिए, अपनी स्वयं की किसी है, स्वयं की हेल्थ के लिए, जो मैंने बताया था ना स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम या स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम यहाँ पर दे सकता है। और संतान को जो मैंने बताया था कि संतान या स्टूडेंट एजुकेशन में हार्ड वर्क करना पड़ेगा, तो ये डेट रहेंगी, इनमें हार्ड वर्क करना पड़ेगा, इसका थोड़ा ध्यान रख के चलें। इसके बाद 23-24 मार्च का समय, 23-24 मार्च का जो समय रहने वाला है, ये समय आपको अचानक से यात्राएं देने वाला, अचानक से आपको किसी बड़े अधिकारी से मुलाकात करा दी, इन सब चीज़ों के लिए उत्तम रहने वाला है। इसके बाद पच्चीस छब्बीस सत्ताईस मार्च का समय, तो यहाँ पर छब्बीस सत्ताईस मार्च का समय आपके लिए आपके कार्य व्यवसाय, आपकी जॉब ज्वाइन करने के लिए, इंटरव्यू देने के लिए, कोई रिटन एग्जाम देने के लिए, वर्क प्लेस पर एक्सपेंशन करने के लिए उत्तम रहने वाला है। इसके बाद अट्ठाईस उनतीस मार्च का समय, तो अट्ठाईस उनतीस मार्च का समय रहेगा, ये समय आपको अपने मित्रों के साथ एक अच्छी पार्टी इत्यादि एंजॉय करने के लिए रहेगा। कोई प्रॉपर्टी इत्यादि परचेज़ करना चाहते हैं, इस समय में प्रॉपर्टी देखने जाने का और प्रॉपर्टी परचेज़ करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। इसके बाद तीस, इकतीस मार्च और एक अप्रैल, तो यहाँ पर इकतीस मार्च और एक अप्रैल का समय आपको थोड़ा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। धन आपके पास कहीं से आ तो सकता है, परंतु हो सकता है वो ऋण का हो, किसी से ऋण आप लें, या धन आप अपने धन को किसी प्रकार से दान पुण्य या किसी की हेल्थ के ऊपर आप खर्च करें। किसी की भी हेल्थ के ऊपर हो सकता है, अपनी स्वयं की हेल्थ के ऊपर भी करना पड़ सकता है, किसी के और के लिए भी वो धन आपको यहाँ पर खर्च करना पड़ सकता है, ऐसा यहाँ पर प्रतीत होता है। इसके बाद दो तीन अप्रैल का समय, तो दो तीन अप्रैल का समय, ये समय आपके लिए आनंददायी रहने वाला है। इस समय में आप काफ़ी प्रसन्न रहेंगे, अपने ड्रेसिंग सेंस के ऊपर कुछ कार्य करेंगे, अपनी पर्सनैलिटी बढ़ाने के ऊपर कार्य करेंगे, समय लाभदायी रहेगा। इसके बाद चार पाँच छः अप्रैल का समय, तो चार पाँच छः अप्रैल का समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इस समय में आपके पास धन आना, अच्छे परिवार का सुख आपको मिलना, इस समय में अच्छी वाणी का प्रयोग आप करके लोगों से अपनी बात मनवा पाएंगे। सिंगिंग इत्यादि, गाना गुनगुनाना, भजन करना, भजन गुनगुनाना, इन सब चीज़ों का लाभ आपको प्रदान कराने वाला है। अच्छा भोजन इस समय में आपको प्राप्त हो, स्वादिष्ट भोजन का सुख आप प्राप्त कर पाएंगे। सात आठ अप्रैल का समय, तो यहाँ पर सात आठ अप्रैल का समय, ये समय आपको आपके सिबलिंग्स के साथ, पड़ोसियों के साथ रिलेशन इंप्रूव कराने वाला रहेगा। यात्राएं छोटी छोटी हो सकती हैं इस समय में। इसके बाद नौ दस अप्रैल का समय, ये जो नौ दस अप्रैल का समय रहेगा, ये समय आपके लिए काफ़ी लाभदायी रहेगा। घर परिवार का सुख मिलना, माता पिता की हेल्थ इस समय में उत्तम रहना, उनसे कोई लाभ एडवाइस प्राप्त कर पाना, पेट्स इत्यादि का सुख प्राप्त होना, व्हीकल इत्यादि है तो उसका आनंद और उपभोग कर पाना, कुल मिलाकर के एक पीसफुल समय रहने वाला है। इसके बाद ग्यारह बारह अप्रैल का समय है, तो ग्यारह बारह अप्रैल का समय जो रहेगा, इस समय स्टूडेंट को काफ़ी लाभदायी रहने वाला है। क्रिएशन आदि से रिलेटेड अगर आप कार्य करते हैं तो उनमें आपको सफलता मिलती दिखाई देती है। इसके बाद तेरह चौदह अप्रैल का समय, तो तेरह चौदह अप्रैल का जो समय रहेगा, ये समय आपको किसी के लिए ऋण लेना पड़ सकता है या ऋण देना पड़ जाए, ऐसी संभावना यहाँ पर बनती है। उन सब चीज़ों का ध्यान रख करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो ये था सिंह लगन के लिए मंथली प्रेडिक्शन। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे इस चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।